दोस्तों, अगर आप अंडरवेट है, अगर आप दुबले पतले हैं तो ये वीडियो ज़रूर ध्यान से देखिए, क्योंकि आज के इस वीडियो पर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप वजन बढ़ा सकते हैं, वो भी बिना किसी दवाई के। जी हाँ दोस्तों, अगर आप बिना किसी दवाई के वजन बढ़ाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपको ज़रूर ध्यान से देखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो पर मैं आप लोगों को बताऊँगा कि कैसे आप बिना दवाई के तेज़ी से वजन बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, आजकल बहुत सारे मोटे होने के दवाई आ चुके हैं, जिसका इस्तेमाल करके आप अपने पतले दुबले शरीर को मोटे, तगड़े और तंदुरुस्त बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों, इन सभी दवाइयों का साइड इफ़ेक्ट बहुत सारे होते हैं। ये आपके शरीर को मोटा तो बनाता ही है, लेकिन जब तक इसका इस्तेमाल आप करते हैं तब तक ही आपकी मोटापा रुका हुआ रहता है। छोड़ने के बाद फिर आप पहले से भी बदतर हो जाते हैं। तो आइए इस वीडियो पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आप बिना दवाई के कैसे अपने शरीर को मोटा बना सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये जानना होगा कि आपका वजन क्यों कम है। अगर आप ये जान लेंगे कि आपका वजन कम होने का पीछे का कारण क्या है तो आपको बहुत ही आसानी होगा वजन बढ़ाने में, क्योंकि दोस्तों कई लोगों का जेनेटिक्स ही ऐसा होता है जिनकी वजह से उनका वजन काफ़ी कम होता है, यानी उनका माता-पिता का वजन कम होने के कारण उनका भी वजन कम होता है। वो चाहे कितना भी खाना खा ले, कितना भी भोजन कर ले, लेकिन उनका वजन नहीं बढ़ता है। तो ऐसे में दोस्तों, आप अगर जेनेटिकली पतले दुबले हैं तो आपको वजन बढ़ाने में काफ़ी तकलीफें होंगे और वजन बढ़ाने में आपको काफ़ी दिक्कत होगा। और दोस्तों, कई लोगों का वजन बीमारी के कारण कम होता है, तो वहीं कई लोगों का वजन चिंता तनाव के कारण भी होता है। अगर आप ज़्यादा चिंता में डूबे रहेंगे तो भी आपका वजन कभी नहीं बढ़ेगा, आपका बॉडी कभी नहीं बनेगा। और दोस्तों, वजन बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाता है पाचन तंत्र। अगर आपका पाचन सही है तो आप जो भी खाना खाएंगे, जो भी आप भोजन करेंगे, वो शरीर को एब्जॉर्ब होगा, अच्छे से डाइजेस्ट होकर शरीर को लगेगा। लेकिन अगर आपका पाचन खराब है, आपका अगर डाइजेस्टिव सिस्टम सही से काम नहीं करता है तो आपका वजन कभी नहीं बढ़ेगा। इसीलिए आपको अपने डाइजेस्टिव सिस्टम का अच्छे से ख्याल रखना चाहिए और अपने पाचन को सुधारना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी कुछ मुख्य कारण वजन कम होने का। बाकी आप वजन नहीं बढ़ा सकते हैं ऐसा कोई बात नहीं है। आपके पास अगर थोड़ा सा भी नॉलेज है तो आप आसानी से बहुत ही तेजी से वजन बढ़ा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप बहुत ही आसानी से वजन बढ़ा सकते हैं अगर आपके पास सही नॉलेज है तो। अगर आपको डाइट और न्यूट्रिशन की सही नॉलेज है तो आप बहुत ही ईजिली अपने पतले दुबले शरीर को मोटे बना सकते हैं और चाहे तो आप आपके मोटे शरीर को पतले भी बना सकते हैं। सिर्फ आपको चाहिए डाइट और न्यूट्रिशन की सही नॉलेज। दोस्तों देखिए, हमारे शरीर को जो एनर्जी मिलता है, हम जो खाना खाते हैं उससे हमारे शरीर को जो एनर्जी प्राप्त होती है उसे कैलोरी यूनिट से काउंट किया जाता है। और अगर आप इसी कैलोरीज को समझ लेंगे तो आप इजीली weight gain कर सकते हैं और चाहे तो वेट डाउन भी कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ। मान के चलिए अभी आपका शरीर है 40 किलो का, 40 किलो अभी आपका वजन है और आप दिन में 3 टाइम खाना खाते हैं। सुबह आप 3 रोटी खाते हैं, दोपहर को आप 3 रोटी खाते हैं और रात को 3 रोटी खाते हैं। कुल मिलाकर आप मोटा मोटी 1500 कैलोरीज रोजाना कंज्यूम करते हैं, जिससे अभी आपका 40 किलो का शरीर है। और यही अगर आप रोजाना एक रोटी बढ़ा देते हैं, यानी सुबह आप 4 रोटी लेते हैं, दोपहर में 4 और रात को अगर 4 रोटी कर देते हैं तो आपको एक्स्ट्रा 500 कैलोरी मिलता है, यानी आपको 2000 कैलोरी मिलता है। जहां पहले आप 1500 कैलोरी कंज्यूम कर रहे थे तो अभी आपको एक्स्ट्रा 500 कैलोरी मिल रहा है, यानी 2000 कैलोरी मिल रहा है। तो वो जो 500 कैलोरी है आपका, उसी से आपका वजन बढ़ेगा। तो दोस्तों घुमा फिरा के एक ही मतलब बनता है कि आपको वजन बढ़ाने के लिए ज़्यादा खाने की कोशिश करना होगा। आप ज़्यादा खाएंगे वजन बढ़ेगा, कम खाएंगे वजन कम होगा। तो इसलिए आपको खाने की क्वांटिटी को बढ़ाना होगा, तब जाकर आपका वजन बढ़ेगा। बाकी दोस्तों अगर आप खाने की क्वांटिटी को नहीं बढ़ा सकते हैं तो आप खाने की फ्रीक्वेंसी को बढ़ा दीजिए। आप फ्रीक्वेंटली खाना खाइए, दिन में तीन टाइम खाते हैं अभी तो आप चार से पाँच टाइम खाना स्टार्ट कर दीजिए, देखिएगा धीरे धीरे आपका वजन बढ़ने लगेगा। दोस्तों कुछ हाई कैलोरी फूड के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा जो कि वजन बढ़ाने में आपको हेल्प करेगा, आप नोट कर लीजिए। सबसे पहले तो आपको डाइट में किशमिश को जरूर ऐड करना चाहिए। दोस्तों किशमिश कैलोरी से भरपूर होता है, इसे आपको अपने डाइट में जरूर इंक्लूड करना चाहिए। आप रोजाना 100 ग्राम किशमिश खाइए। इसके बाद आप रोजाना केला जरूर खाइए। केला भी कार्बोहाइड्रेट से भरपूर होता है, ये वजन बढ़ाने के लिए one of the best fruit होता है। बाकी दोस्तों आप डेयरी प्रोडक्ट का यूज करें, दूध दही का सेवन करें और रोजाना एक गिलास जूस जरूर पिए। फलों का जूस आप एक गिलास रोजाना जरूर लीजिए, चाहे वो गन्ने का जूस हो या किसी और फल का जूस हो, लेकिन जूस एक गिलास दिन में आपका होना चाहिए। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको वर्कआउट करना है। अगर आप वर्कआउट नहीं करेंगे तो आपका बॉडी फैट बनेगा, फिट नहीं बनेगा। बॉडी को फिट बनाने के लिए आपको वर्कआउट करना चाहिए, इसलिए आप रोज आधा एक घंटा अपने शरीर को जरूर दीजिए, रोज आधा एक घंटा जरूर एक्सरसाइज कीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो पर बताए गए बातों को अगर आप सात आठ दिन तक फॉलो करते हैं तो आपको कुछ भी फायदा दिखने को नहीं मिलेगा, लेकिन वहीं अगर आप एक महीने तक कंटिन्यूसली फॉलो करते हैं तो आपका वजन हंड्रेड परसेंट बढ़ेगा। एक महीने में एक दो तीन किलो वजन आपका जरूर बढ़ेगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद हुआ होगा। अगर ये वीडियो आपको फायदेमंद लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। और दोस्तों ऐसे ही वीडियो रोजाना देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।